नमस्ते दोस्तों, welcome back to VUSport। ये प्रीव्यू है विमेंस हंड्रेड के नेक्स्ट मैच का, which is going to be the thirty first match of the tournament. ये खेला जाएगा Manchester Originals और सदर्न ब्रेव के बीच में। Third head to head game है ये। इससे पहले एक गेम Manchester Originals ने जीता है और एक जीता है सदर्न ब्रेव ने। बात करें इस टूर्नामेंट की तो Southern Brave is on a five match winning streak, already knockouts के लिए क्वालिफाई कर गई हैं, टॉप ऑफ द टेबल में है। अगर ये गेम जीत जाती हैं तो फाइनल्स के लिए भी सीधा क्वालिफाई कर जाएंगी। वहीं Manchester Originals will look to finish this season on a high. अभी तक दो ही मैचेस जीत पाई हैं एंड ये दोनों मैचेस भी इनके होम वेन्यू पे आए थे, ओल्ड ट्रैफर्ड मैनचेस्टर में। एक पहला मैच था इनका सीजन का और एक लास्ट मैच जो भी खेल कर आ रहे हैं। पहले मैच में फी मॉरिस और सोफी एकलस्टन ने बेहतरीन परफॉर्मेंस दी थी, फाइव फॉर और फोर फॉर निकाला था एंड लास्ट मैच में कैथरीन ब्राइस और अमांडा वेलिंगटन काफी अच्छा परफॉर्म करके आ रहे हैं इनके लिए। बात करें दोस्तों Venue Analysis की तो ये गेम भी खेला जाएगा ओल्ड ट्रैफर्ड मैनचेस्टर में, जहाँ पे average first inning total last five games में देखा गया 126 रन्स का। और जो चार गेम्स इस साल इस वेन्यू पे हुए हैं उसमें टीम बैटिंग फर्स्ट चारों ही गेम्स जीती है, तो वी कैन एक्सपेक्ट कि टॉस के बाद टीम्स पहले बैटिंग करना चाहेंगी। पेस वर्सेस स्पिन की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे स्पिनर्स को ज़्यादा मदद मिलते हुए दिखी है। दो गेम्स जो इस सीजन में इस वेन्यू पे हुए हैं उसमें 21 विकेट स्पिनर्स ने निकाली हैं आउट ऑफ 27 विकेट्स। बात करें दोस्तों प्रोबेबल प्लेइंग 11 की तो सबसे पहले देख लेते हैं Manchester Originals का प्लेइंग 11। यहाँ पे आपको ओपन करते हुए दिखेंगी एमा लैम्ब और लॉरा वुलवार्ड। एमा लैम्ब फाइनली हमें बॉलिंग करते हुए दिखी, लास्ट मैच में दो सेट्स डाले इन्होंने। फिर आएंगी फी मॉरिस नंबर तीन पे, फिर डियांड्रा डॉटिन, अमांडा वेलिंगटन जो कि हाईएस्ट स्कोरर थी, टू फर भी लेकर आ रही हैं लास्ट मैच में। सोफी एक्लस्टन इनकी कैप्टन, लास्ट मैच में जरूर इंजर हो गई थी बॉलिंग के टाइम पर बैटिंग करने आ गई थी। फिर कैथरीन ब्राइस, ये भी काफी शानदार परफॉर्मेंस देकर आ रही हैं लास्ट मैच में। केटी जॉर्ज, एली थ्रेलकेल्ड इनकी wicket keeper. Amy Campbell last game में नहीं खेलते हुए दिखी थी, बट वी आर एक्सपेक्टिंग कि वापस इस गेम में खेलते हुए दिखेंगे। अगर एमी कैम्बेल नहीं खेलती हैं तो शायद लिबर्टी हीप को मौका दिया जाए। और लास्ट प्लेयर होंगी महिका कौर एंड ये भी दो विकेट्स लेकर आ रही हैं। चलते हैं दोस्तों सदर्न ब्रेव की प्रोबेबल प्लेइंग 11 की तरफ। तो ओपन करेंगी स्मृति मंधाना, डैनी वाइट, नंबर तीन पे आएंगी माया बाउचर, फिर आएंगी जॉर्जिया एडम्स जो कि हाईएस्ट स्कोरर थी लास्ट गेम में, एक विकेट भी निकाला था इन्होंने। फिर क्लोई ट्रायन, फ्रेया केम्प, ये 41 नॉट आउट बनाकर आ रही हैं, प्रमोट की गई थी अप दी ऑर्डर। फिर आएंगी मैटलिन ब्राउन, केलिया मूरे, रियाना साउथबाय इनके विकेट कीपर, अन्या श्रबसोल और लॉरेन बेल। चलते हैं दोस्तों टॉप परफॉर्मर्स वेन्यू पे। तो सबसे पहले नाम आता है Manchester Originals की ऑलराउंडर एमा लैम्ब का। पंद्रह बारी खेल चुकी हैं इस वेन्यू पे, 384 रन्स बना चुकी हैं, 12 विकेट्स भी निकाल चुकी हैं। फिर आएंगी इनकी कैप्टन Manchester Originals की सोफी एक्लस्टन जो तेरह बारी खेल चुकी है वेन्यू पे, 20 विकेट्स निकाल चुकी हैं, स्ट्राइक रेट रहा है 13 का। नेक्स्ट होंगी Manchester Originals से ही फी मॉरिस, पांच बारी खेली है इस वेन्यू पे, आठ विकेट्स निकाल चुकी हैं, स्ट्राइक रेट है दस से भी कम का। और लास्ट टॉप परफॉर्मर वेन्यू पे आएंगी सदर्न ब्रेव की जॉर्जिया एडम्स, दो बारी खेली हैं, 67 रन बनाए हैं 34 की एवरेज से।
चलते हैं top performers head to head की तरफ। तो यहाँ पे सबसे पहला नाम आता है सदर्न ब्रेव की ओपनर स्मृति मंधाना का। दो इनिंग्स में 62 रन बना चुकी हैं 31 की एवरेज से। नेक्स्ट आएंगी सदर्न ब्रेव की ही right arm medium pacer Lauren Bell, जो दो इनिंग्स में दो विकेट्स निकाल चुकी हैं, स्ट्राइक रेट है 17 का। अगली होंगी Manchester ओरिजिनल की एमा लैम, दो इनिंग्स में 89 रन बना चुकी हैं, एवरेज है 45 का। और last top performer head to head में आएंगी लॉरा वुलवार्ट, Manchester ओरिजिनल की बैटर, दो इनिंग्स में 71 रन बना चुकी हैं 71 की एवरेज से। अब चलेंगे दोस्तों टॉपिक्स और डिफरेंशियल पिक्स की तरफ सेक्शन वाइज। तो पहले हम बैटर सेक्शन डिस्कस करें, विकेट कीपिंग सेक्शन हम डायरेक्टली डिस्कस करेंगे बेस टीम बनाते हुए। तो बैटर सेक्शन में हमारी पहली टॉपिक रहेगी सदर्न ब्रेव की left handed batter Smriti Mandhana. Brave के लिए लीडिंग रन गेटर हैं हेड टू हेड गेम्स में, 62 रन बना चुकी हैं, लीडिंग रन गेटर हैं इस सीजन में भी ब्रेव के लिए, 226 रन बना चुकी हैं ऑलमोस्ट 38 की एवरेज से। मंदाना के मैचअप की बात करें तो काफी बढ़िया मैचअप है इनके, 45 की एवरेज से बना चुकी हैं 225 रन एंड केवल पांच बार ही आउट हुई हैं ओरिजिनल बॉलर्स के द्वारा। जो नेक्स्ट टॉपिक रहेगी बैटर सेक्शन में ब्रेव से, वो होगी माया बाउचर। लास्ट मैच में 22 रन्स बनाकर आ रही हैं, फिफ्थ हाईएस्ट रन गेटर हैं इस सीजन में, 217 रन्स बना चुकी हैं 36 की एवरेज से। एंड हर गेम में हमने देखा है कि इनको स्टार्ट्स मिली हैं। इस सीजन के सात गेम्स देखें तो चार में इन्होंने 30 से 30 से ऊपर रन्स बनाए हैं, तो कंसिस्टेंटली परफॉर्म भी कर रही हैं। एंड इनके मैचअप की बात करें तो ये 86 रन्स बना चुकी हैं ओरिजिनल्स के बॉलर्स के अगेंस्ट, तो तीन बार ही आउट हुई हैं। जो अगली टॉपिक रहेगी बैटर सेक्शन में वो होगी Manchester ओरिजिनल की Laura Wolvaardt. Fourth highest run getter हैं इस कंपटीशन में, सिर्फ 32 रन पीछे हैं वो 600 के मार्क क्रॉस करने में इस कंपटीशन में। इनके मैचअप की अगर मैं बात करूं तो 86 रन बना चुकी हैं ब्रेव के बॉलर्स के अगेंस्ट 43 की एवरेज से, दो बारी आउट हुई हैं एंड दोनों बारी ही इन्हें अन्या श्रबसोल ने परेशान किया है। इनके अगेंस्ट एवरेज है केवल 3.5 का। जो लास्ट टॉपिक बैटर सेक्शन में रहेगी वो होगी ओरिजिनल से ही Emma Lamb, leading run getter as well as second highest wicket taker हैं इस वेन्यू पे। हमने ऊपर देखा कि काफी बेहतरीन परफॉर्मेंस करी है इस ग्राउंड पर इन्होंने। लीडिंग रन गेटर हैं हेड टू हेड गेम्स में भी 89 रन बना चुकी हैं दो गेम्स में। एंड एमा लैम के मैचअप की अगर मैं बात करूं तो 72 रन बना चुकी हैं ब्रेव के बॉलर्स के अगेंस्ट, केवल एक ही बारी आउट हुई है एंड इन्हें भी अन्या श्रबसोल ने ही आउट किया है। अगर आप बाकी बैटर ऑप्शंस देखोगे लिस्ट में इन चारों के अलावा तो नेक्स्ट इज ब्रेव की डैनी वाइट, ये भी काफी अच्छा ऑप्शन है आपके लिए, but we have chosen Maya Boucher over Danni Wyatt क्योंकि उनका हेड टू हेड रिकॉर्ड और वेन्यू रिकॉर्ड इतना खास नहीं है। कंसिस्टेंटली वो भी परफॉर्म कर रही हैं, but 60% ऑफ द रन जो इस सीजन में उन्होंने बनाए हैं वो उनके होम वेन्यू पे आए हैं साउथहैम्पटन में। तो हम माया बाउचर को प्रेफर करेंगे ऊपर डैनी वाइट के। अगर आप तीसरा बैटर भी ब्रेव से लेना चाहते हैं तो आप डैनी वाइट के साथ जा सकते हैं। इसके अलावा ब्रेव की Freya Kemp is also one of the options. पिछले गेम में ऊपर प्रमोट करी गई थी एंड 41 नॉट आउट बनाकर भी आ रही हैं, but again we already have so many options in the batter section की फ्रेया केम्प की जगह आपको नहीं दिखेगी। अगली आती है एमी कैम्बेल जो कि लास्ट मैच में नहीं खेली थी ओरिजिनल से एंड वी आर एक्सपेक्टिंग कि शायद इस मैच में भी ना खेलें और लिबर्टी हीप को मौका दिया जाए। नंदलेस अगर दोनों भी खेलती हैं तो शायद आपकी टीम में जगह नहीं बना पाएंगी।
अब चलेंगे दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन की तरफ, तो यहाँ पे सबसे पहला नाम आता है Manchester ओरिजिनल की फी मॉरिस का। ओरिजिनल्स के लिए लीडिंग विकेट टेकर हैं इस सीजन में, आठ विकेट्स ले चुकी हैं नाइन की एवरेज से। एंड अगर आप इनके पिछले पांच आउटिंग्स इस वेन्यू पे देखोगे, आठ विकेट्स निकाल चुकी हैं। ये सेम वेन्यू है जैसे मैंने ऊपर बताया, फाइफर निकाला था इन्होंने इस सीजन के अपने पहले मैच में। मैं अगर बात करूं इनका टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड इस साल, तो तेरह इनिंग्स में निकाल चुकी हैं पंद्रह विकेट, स्ट्राइक रेट है केवल सिक्सटीन का। एंड फी मॉरिस के मैचअप की बात की जाए तो ब्रेव्स के टॉप सिक्स के अगेंस्ट दो बार विकेट लिया है इन्होंने, एवरेज है ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव का। अगली टॉपिक रहेगी Manchester ओरिजिनल की captain Sophie Ecclestone. We are expecting कि वो वापस फिट होंगी बॉलिंग करने के लिए इस मैच में। ओरिजिनल्स के लिए सेकंड हाईएस्ट विकेट टेकर हैं इस सीजन आफ्टर फी मॉरिस, सात विकेट्स निकाल चुकी हैं। लीडिंग विकेट टेकर इस वेन्यू पे हमने ऊपर देखा बीस विकेट्स ऑलरेडी निकाल चुकी हैं बारह की एवरेज से। आप इनका बैटिंग मैचअप देखोगे तो थर्टी टू रन बना चुकी हैं, स्ट्राइक रेट है वन फोर्टी फाइव का। केवल एक बार ही आउट हुई है ब्रेव बॉलर्स के द्वारा। अगर इनके बॉलिंग मैचअप की बात करें तो सात विकेट्स निकाल चुकी हैं ब्रेव के टॉप सिक्स के अगेंस्ट, जिसमें से पांच बारी इन्होंने क्लोई ट्रायन को ही आउट किया है। तो क्लोई ट्रायन काफी स्ट्रगल करते हुए दिखी हैं सोफी एक्लस्टन के अगेंस्ट। जो लास्ट टॉपिक रहेगी ऑलराउंडर सेक्शन में वो होगी ब्रेव की जॉर्जिया एडम्स। टॉप स्कोरर थी ब्रेव के लिए पिछले गेम में, जैसे मैंने बताया ऑलराउंड परफॉर्मेंस देकर आ रही हैं, फिफ्टी नॉट आउट बनाया और एक विकेट भी निकाली। लीडिंग विकेट टेकर है इस सीजन में ओवरऑल पंद्रह विकेट्स निकाल चुकी हैं, सात गेम खेली हैं, सातों में अमंग्स द विकेट्स रही हैं एंड पांच में दो या दो से ज्यादा विकेट्स लेकर आ रही हैं। बहुत ही ब्रिलियंट फॉर्म में चल रही हैं। इनके मैचअप की बात करूं तो तीन विकेट्स निकाल चुकी हैं ओरिजिनल्स के टॉप नाइन के अगेंस्ट, एवरेज रहा है ट्वेल्व का। इसके अलावा आप ऑलराउंडर सेक्शन में देखोगे तो ओरिजिनल से डियांड्रा डॉटिन है और सदर्न ब्रेव से क्लोई ट्रायन है। अगर आप फोर्थ ऑलराउंडर के साथ जाना चाहते हो तो इन दोनों में we would say Chloe Tryon is a better option. Number पांच पर बैटिंग करती हैं। लास्ट गेम में फ्रेया केम्प भी नंबर पांच पर ही बैटिंग करने आई थी क्योंकि एली थ्रेलकिल को उनसे ऊपर प्रमोट किया गया था। बट इसके अलावा क्लोई ट्रायन आपको बॉलिंग करते हुए भी दिखेंगी, यूजुअली अपने फुल सेट्स डालते हुए दिखती हैं। लास्ट दो गेम्स में जरूर विकेट नहीं मिला है, बट ओवरऑल क्लोई ट्रायन आपको ज्यादा पॉइंट्स दिला सकती है इस गेम में compare to Deandra Dottin. So fourth allrounder के साथ जाना चाहते हैं तो ब्रेव की Chloe Tryon is a better option. चलेंगे दोस्तों बॉलिंग सेक्शन की तरफ, तो यहाँ पे हमारी पहली टॉपिक रहेगी ब्रेव की right arm medium pacer Lauren Bell. Impressive figures सब पिछले हेड टू हेड गेम में टू फर लेकर आ रही हैं ये, एंड इस सीजन में पांच विकेट्स निकाल चुकी हैं ऑलरेडी। इसके अलावा केवल दो विकेट्स पीछे हैं तीस विकेट्स निकालने में इस टूर्नामेंट में। अभी तक अमेंडा वेलिंगटन ही एक ऐसी बॉलर हैं जो तीस से ऊपर विकेट्स इस टूर्नामेंट में निकाल चुकी हैं। थर्टी फाइव विकेट्स ले चुकी हैं ओवरऑल अमेंडा वेलिंगटन, और लॉरेन बेल केवल दो विकेट्स पीछे हैं तीस का मार्क क्रॉस करने में। अगर लॉरेन बेल के मैचअप्स की बात की जाए तो ये ओरिजिनल्स के इलेवन के अगेंस्ट दो बार विकेट ली है इन्होंने, एवरेज रहा है ट्वेंटी पॉइंट फाइव का।
जो अगली टॉपिक बॉलर सेक्शन में रहेगी वो रहेगी ओरिजिनल की leg break bowler Amanda Wellington. Excellent allround performance देकर आ रही है पिछले गेम में, 33 नॉट आउट बनाया, फुल सेट डाले, दो विकेट भी निकाली। इस वेन्यू पे भी तीन विकेट्स निकाल चुकी हैं। आप इनकी 16 आउटिंग्स इस कंपटीशन में देखोगे तो केवल दो ऐसे गेम्स थे जिसमें इन्होंने विकेट्स नहीं निकाली, बाकी 14 गेम्स में विकेट्स निकाल कर आ रही हैं। ये इनका पहला हेड टू हेड गेम होगा ब्रेव के अगेंस्ट, क्योंकि पिछले दो सीजन ये ब्रेव्स के लिए ही खेलते हुए दिखी थी, तो अवेयर होंगी उनके वीकनेसेस के लिए भी। इनके मैचअप की बात करें तो छह विकेट्स निकाल चुकी हैं ब्रेव के टॉप सिक्स के अगेंस्ट, एवरेज है अराउंड 27 का। डिफरेंशियल पिक की अगर मैं बॉलिंग सेक्शन में बात करूं तो यहाँ हम रेकमेंड करेंगे ब्रेव की ऑफ स्पिनर केलिया मूरे को। इंप्रेसिव फिगर्स है पिछले गेम में, इन्होंने भी अपने फुल सेट्स डाले और एक विकेट भी निकाली। एक सेट इन्होंने डेथ में भी डाला, in fact that was the last set of the game. And इसके अलावा पिछले दोनों गेम्स में ये अमंग्स द विकेट्स रही हैं। बात करें कैथरीन ब्राइस की, which is the next differential pick, तो player of the match performance दिया पिछले गेम में, 32 रन्स बनाए एंड दो विकेट्स भी निकाले इन्होंने। गुड ऑलराउंड रिकॉर्ड है इस वेन्यू पर भी, 84 रन्स बना चुकी हैं, पांच इनिंग्स में छह विकेट्स भी निकाल चुकी हैं। एंड इनके मैचअप की बात करें तो ये ब्रेव के टॉप फोर को चारों को ही एक एक बारी आउट कर चुकी हैं एंड ओवरऑल एग्रीगेट इनका है four wickets at an average of 14, तो she can also be a very good differential pick for your team. इनके अलावा जो बाकी बॉलिंग ऑप्शंस हैं उनकी अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे सबसे पहले नाम आता है ब्रेव की राइट आर्म मीडियम पेसर आन्या श्रबसोल का, जो कि है उनकी कैप्टन। तो आप थर्ड बॉलर उनको ले सकते हो after Lauren Bell and after Amanda Wellington, अगर ब्रेव पहले बॉलिंग कर रही है तो। यूजुअली अपने फुल सेट्स डालते हुए दिखेंगे आपको, लास्ट गेम में ऑल्दो नहीं डाला था इन्होंने, and mostly among the wickets भी रही हैं, इनके मैचअप्स भी अच्छे हैं। इसके अलावा जो दूसरी बॉलिंग ऑप्शन बचती है बॉलर सेक्शन में वो होंगी Manchester Originals की महिका गौर। बट अगर हम आपको बताएं तो Kelia Murray is a better option over Mahika Gaur अगर आप फोर्थ बॉलर के साथ जाना चाहते हैं, and that is because Mahika Gaur अपने पहले तीन सेट्स अप फ्रंट ही डाल देती हैं एंड ब्रेव का टॉप ऑर्डर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी अच्छे फॉर्म में भी चल रहा है, थोड़ी डिफिकल्टी होगी वहाँ विकेट्स निकालने में। वहीं कीलिया मूरी की बात करूँ तो वो डेथ में भी बॉलिंग करते हुए दिखेंगी एंड ओरिजिनल्स का लोअर ऑर्डर वीक है तो उनको विकेट्स मिलने की चांसेस ज़्यादा हैं। प्लस हमने पिछले तीन मैचेस में Manchester Originals के देखा है कि they have lost wickets to off spinners, तो यहाँ पे उनका रोल थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ जाता है। तो फोर्थ ऑप्शन के लिए आप कीलिया मूरे या फिर कैथरीन ब्राइस के साथ जा सकते हैं, दोनों जो हमारी डिफरेंशियल पिक्स हैं। अगर ब्रेव पहले बॉलिंग करिए तो third option can be Anya Shrubsole. अब चलते हैं दोस्तों सेफ कैप्टनसी पिक्स की तरफ, तो यहाँ पे हम आपको रेकमेंड करेंगे दोनों ही ऑलराउंडर्स जो बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करेंगी। Manchester Originals से सोफी एक्लस्टन उनकी कैप्टन और ब्रेव से Georgia Adams. Differential captaincy pick की मैं बात करूं तो यहाँ पे हम रेकमेंड करेंगे ब्रेव की opener left handed batter Smriti Mandhana और Manchester Originals से अमांडा वेलिंगटन।
अब चलते हैं दोस्तों बेस टीम पर। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं पहले विकेट कीपिंग सेक्शन। हमने अभी कोई विकेट कीपिंग सेक्शन में नहीं रखा है, बट आपके पास जो ऑप्शंस हैं वो हैं आपके पास Manchester Originals से थ्रेलकेल्ट और सदर्न ब्रेव से रियाना साउथ बाय। थ्रेलकेल्ट लास्ट गेम में प्रमोट करी गई थी एंड उन्हें बैटिंग का मौका मिला था। इससे पहले उन्हें किसी भी गेम में बैटिंग का मौका नहीं दिया गया था। वही रियाना साउथ बाय को तो अभी तक बैटिंग का मौका नहीं मिला है, उनका टॉप ऑर्डर ही इतना ब्रिलियंट परफॉर्म कर रहा है कि उन तक बैटिंग की बारी आ ही नहीं पाती। तो I would say अगर आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में चूज करना है तो Ellie Threlkeld is a better option over Rhianna Southby. बात करें बैटर सेक्शन की तो यहाँ पे हमने रखा है लॉरा वुलवार्ड, एमा लैम्ब, स्मृति मंधाना और माया बाउचर को। आप इनमें से किसी एक को हटा के डैनी वाइट के साथ भी जा सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में फी Morris, Sophie Ecclestone, Georgia Adams और जैसे कि मैंने बताया if you want to go for a fourth option in allrounder section तो डियांड्रा डॉटन से ऊपर Chloe Tryon is a better pick. Bowler section में हमने रखा है लॉरेन बेल और अमांडा वेलिंगटन को। थर्ड ऑप्शन आपका अन्या श्रबसोल हो सकती है एंड इसके अलावा हमारी differential picks Kylia Murray is a good option, Kathryn Bryce is also a good option. तो दोस्तों ये था हमारा आज का प्रीव्यू। आई होप आपको मदद मिली होगी टीम बनाने में। अगर आप लोगों ने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो प्लीज जल्दी से ज्वाइन कर लेना। इस टीम का final fantasy combination lineups out होने के बाद और टॉस के बाद आपको वहीं पर मिलेगा। एंड VUSport की ऐप डाउनलोड नहीं करी है तो वो भी कर लेना, क्योंकि बाकी सारे गेम के प्रीव्यूज मिलेंगे सिर्फ और सिर्फ VUSport की ऐप पर। मैं जल्द मिलूंगी नेक्स्ट फैंटेसी प्रीव्यू के साथ। Thank you so much.